हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब वीडियो पे। तो आज मैं आपको एक 35 बाय 40 duplex फ्लैट के बारे में बताने जा रहा हूँ। तो एक 3D elevated floor plan है, तो इसके सारे डिटेल्स आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं इसकी पार्किंग कैसी रहेगी और इसका जो है एक बेडरूम है विद अटैच्ड बाथरूम रहेगा और इसका जो स्टेयरकेस अंदर से ही रहेगा क्योंकि एक duplex फ्लैट है। और इसका जो है living area attached with kitchen area and dining area और इसके साथ साथ जो है इसका एक छोटा सा बेडरूम रहेगा विदाउट वॉशरूम और टॉयलेट। तो चलिए गाइस, तो जैसे कि आप देख सकते हैं इसका जो टोटल एरिया है 195 स्क्वायर यार्ड्स है। आ, मतलब यहाँ से लेकर इसका जो टोटल एरिया है, ये जो टोटल एरिया है इसका जो है 195 स्क्वायर यार्ड्स है, बट इसका जो बिल्डअप एरिया है 155 स्क्वायर यार्ड्स है। मतलब जो घर बनाने के बाद जितना भी एरिया जो आता है ना उसको बिल्डअप एरिया कहते हैं, वो 155 स्क्वायर यार्ड्स है। और ये जो है east facing floor plan है गाइस। गाइस इसका जो फेसिंग है ये east facing का है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ से हम लोगों ने इसकी पार्किंग का एंट्रेंस दिया गया है, तो यहाँ से इसका फेसिंग है, यहाँ से इसका एंट्रेंस रहेगा। बट गाइस इस ये जो है duplex floor plan है, duplex floor plan है, इसकी वजह से इसका जो है ना स्टेयरकेस जो रहेगा वो अंदर से रहेंगे। तो आप कंफ्यूज मत होना कि यहाँ से स्टेयरकेस क्यों दिया गया है, क्योंकि एक duplex floor plan है। और इसका जो बोर पॉइंट है वो आप ईस्ट कॉर्नर या नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर पे कहीं भी आप लगा सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर इस एरिया पे, इस एरिया पे कहीं भी आप इसका जो है बोर पॉइंट कहीं भी लगा सकते हैं। वास्तु के हिसाब से रहेगा बोर पॉइंट। अगर इनकेस यहाँ नहीं आ रहा है तो आप ये जो पार्किंग एरिया है यहाँ कहीं भी लगाकर उसका जो सम्प है वो कहीं भी प्रोवाइड कर सकते हैं, यहाँ या यहाँ कहीं भी प्रोवाइड कर सकते हैं। बट बेहतर रहेगा कि आप इसका जो बोर पॉइंट रहेगा वो नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर पे रखेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। तो चलिए गाइस, ये तो रहे इसके डिटेल्स के बारे में, आउटलाइन डिटेल्स। तो चलिए आप इन डिटेल जाते हैं, तो मैं इसको निकाल देता हूँ। तो देखिए गाइस, तो इसका जो floor plan है ये ऐसे दिखेगा, यहाँ से देखिए। तो मैं आज सब इसके सब डिटेल्स के बारे में आपको बताने जा रहा हूँ। हम्म, तो देखिए गाइस, ये जो पार्किंग है गाइस, ये बहुत बेहतरीन पार्किंग रहेगी आपको। इसके अंदर हर मिनिमम से मिनिमम तीन से चार कार आप इसमें रख सकते हैं। इसका जो डायमेंशंस है वो देखिए guys, twenty one feets by eleven feets. जो इसकी लेंथ है ये ट्वेंटी वन फीट्स है और जो इसकी twenty one feets by eleven feets. तो बेहतरीन दो से चार गाड़ी, जो दो से दो फोर व्हीलर्स और चार टू व्हीलर्स इसके अंदर इजी से आ जाएंगे। और यहाँ पे एक सोफ़ा का प्रोविज़न दिया है मैंने, जैसे कि वेट करने के लिए, जैसे वेटिंग एरिया बोल सकते हैं, मगर ये सोफ़ा नहीं देकर आप यहाँ पे एक शू रैक भी दे सकते हैं, जैसे कि यहाँ आने पर शू में अगर शू यहाँ निकाल कर यहाँ पे शू रख सकते हैं, तो शू रैक का प्रोविज़न भी दे सकते हैं आप लोग यहाँ पे। तो इसके बाद जो है, इसके बाद देख सकते हैं आप, सॉरी गाइस, यहाँ पर जो है इसका जो बेड, एक बेडरूम दिया गया है। ये गाइस ये बेडरूम इसके लिए दिया गया है कि इन लोगों ने जो है एक वॉचमैन का जो रूम है उसी को इन लोगों ने यहाँ पर एक प्रोवाइड किया गया, क्योंकि इनकेस ये तो अंदर नहीं ले सकते, क्योंकि एक वॉचमैन का जो वॉशरूम है वो इनको इन लोगों ने अटैच्ड बनाकर इसको दे दिया है। तो एक वॉशरूम का रूम आप कह सकते हैं जो इन लोगों ने <clears throat> यहीं प्रोवाइड करने के लिए कहा गया था। तो इनका जो है वॉशरूम यहीं से प्रोवाइड होगा। बट इसके अंदर डिटेल में डालने के लिए मैं एक वार्डरोब और हर एक डिटेल मैंने इसमें यहाँ डाला है। तो इसका डायमेंशन में मैं आपको अभी बता देता हूँ। तो इसका डायमेंशन जो है ये है fourteen by eighteen feets six inches. तो फोर्टीन जो है गाइस यहाँ से लेकर यहाँ तक फोर्टीन फीट रहेगा और यहाँ से लेकर यहाँ तक एटीन फीट सिक्स इंचेस रहेगा। बट इसके अंदर ये जो है बाथरूम एक्सक्लूडेड रहेगा। बाथरूम का डायमेंशन जो है nine feet by six inches रहे, सॉरी सिक्स फीट रहेगा, मतलब nine feet by six feets रहेगा, मतलब नाइन फीट्स लेंथ में और सिक्स फीट विड्थ में। विड्थ बोल सकते हैं आप लोग, आ, नहीं तो इसका जो है डेप्थ बोल सकते हैं, कुछ भी बोल सकते हैं, ये आपके हिसाब से रहेगा। तो इसके बाद एक बेडरूम के बाद इसका जो है living area, sit out area living बोल सकते हैं आप, इसको हॉल भी बोल सकते हैं। तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं मैं इसके अंदर हर एक डिटेल आपको बताने जा रहा हूँ। तो देखिए गाइस, तो इसका लिविंग एरिया जो है ऐसे दिखेगा आपको।
यहाँ पर इसका टीवी यूनिट आएगा, ये एक टीवी यूनिट हो गया। यहाँ पर एक सोफ़ा और यहाँ पर एक सोफ़ा। तो ये बहुत बड़ा स्पेशियस <clears throat> living Room कह सकते हैं गाइस। तो इसका डायमेंशन भी मैं आपको बता रहा हूँ। ये एक 21 feets by 17 feet 6 inches का एक बेहतरीन सा अच्छा स्पेशियस लिविंग एरिया रहेगा। तो देखिए 21 फीट जो रहेगा गाइस, 21 फीट्स जो है वो इसका लेंथ में रहेगा और इसका जो 17 फीट्स रहेगा वो यहाँ से इसका विड्थ रहेगा। मतलब टोटल एरिया अगर देखेंगे तो आप 21 फीट्स वही इतना रहेगा। सॉरी, सीधा कर लेता हूँ। तो इसका इतना जो है लिविंग एरिया है। तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं, <clears throat> sorry, इसी के अंदर जो है मैंने स्टेयरकेस का प्रोविज़न दिया गया है। तो गाइस डुप्लेक्स रहेगा तो बेसिकली अंदर से ही स्टेयरकेस रहेंगे। तो ये स्टेयरकेस का डायमेंशन भी मैं आपको आज बता रहा हूँ। तो देखिए गाइस, स्टेयरकेस का जो विड्थ रहेगा, मतलब टोटल विड्थ रहेगा ये सिक्स फीट रहेगा। इसका मतलब ये रहेगा कि एक एक रेजर जो है वो सिक्स फीट्स का रहेगा और ऊपर जाने का रेजर जो है वो एक सिक्स फीट रहेगा। मतलब तो अगर इसकी लैंडिंग आप देखेंगे तो लैंडिंग सिक्स फीट्स की रहेगी, मतलब टोटल लैंडिंग इसकी सिक्स फीट्स की है। टोटल लैंडिंग सिक्स फीट्स की रहेगी, मतलब एक स्टेप तीन फीट का और एक स्टेप तीन फीट का। ये बहुत बेहतरीन है। अगर देखा गया तो घर के अंदर जो है तीन तीन फीट का जो स्टेप्स रहेगा वो बहुत बेहतर रहेगा। और इसके अंदर जो है आप सामान लेके, मटेरियल लेके जाने के लिए भी बहुत ईजी से आपको एक्सेस रहेगा। ऐसा नहीं है कि आपको बहुत प्रॉब्लम हो गई। और यहाँ पे देख सकते हैं आप एक स्टे एक विंडो का प्रोविज़न दिया गया है, ये जो है वेंटिलेशन के लिए बहुत अच्छा रहेगा। और गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं, मैं इस स्टेयरकेस का भी डिटेल्स आपको बताऊंगा। सॉरी, तो देख सकते हैं आप गाइस, देखिए एक रेजर का जो हाइट रहेगा, एक रेजर का हाइट सेवन इंचेस रहेगा गाइस। एक रेजर का हाइट सेवन इंचेस, एक रेजर का हाइट सेवन इंचेस रहेगा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात रेजरों के बाद एक लैंडिंग आएगी गाइस। सात रेजरों के बाद एक लैंडिंग आएगी। तो बेसिकली इसके अंदर जो है सिक्सटीन स्टेप्स रहेंगे।
बेसिकली सिक्सटीन से लेकर और नाइनटीन स्टेप्स तक आप दे सकते हैं किसी भी फ्लोर प्लान पे। एडजस्ट करना चाहिए हम लोग उसकी हाइट के हिसाब से, बगैर अगर ये स्टेयर केस का जो राइज़र है उसका जो हाइट है वो आप बढ़ा देंगे तो ज़ाहिर सी बात है इसका जो हाइट जो है वो स्टेयर केस के जो स्टेप जो है वो कम होते जाएँगे। तो इसके अंदर गाइस ये जितने भी जो स्टेयर केस है वो सिक्सटीन इन सिक्सटीन नंबर्स रहेंगे, मतलब यहाँ से लेकर यहाँ तक सिक्सटीन स्टेयर केस आएगा और एक स्लैब का जो है वो वो एक इसके अंदर इंक्लूड रहेगा, तो वो एक छः इंच रहेगा। तो सारा मिलाकर इसके अंदर सिक्सटीन स्टेप्स जो आएँगे इसके अंदर। तो चलिए गाइस, इसके बाद जो है मैं आपको इसका किचन दिखाने जा रहा हूँ। तो देखिए गाइस, किचन कितना बेहतरीन किचन रहेगा इसके अंदर। यहाँ से एक विंडो दिया गया है, इसका जो है विंडो एल शेप, विंडो के बाद इसका जो है एल शेप में आपको इसका किचन प्लेटफॉर्म बनाया गया है। यहाँ पे जो है आपका Kitchen Unit आएगा, यहाँ पे एक सिंक आएगा, यहाँ वॉश वॉश बेसिन का प्रोविज़न आएगा। तो इसका जो डायमेंशन है वो मैं बता देता हूँ आपको। इसका जो डायमेंशन है वो फोर्टीन फीट्स बाई थर्टीन फीट्स है गाइस, तो फोर्टीन फीट्स बाई थर्टीन फीट्स। तो गाइस आप देख सकते हैं फोर्टीन फीट्स यहाँ ऐसे में रहेगा लेंथ में, और थर्टीन फीट जो है ऐसे में विड्थ में रहेगा। तो बेसिकली एक अच्छा स्पेशियस किचन है, क्योंकि गाइस जैसे कि कस्टमर का रिक्वायरमेंट रहेगा उन लोगों के हिसाब से उन लोगों को जो है किचन जो है बहुत स्पेशियस बनाने का प्लान रहता है, मतलब उनके हिसाब से जो है हम लोगों को उनका डिज़ाइन करके देना पड़ेगा। तो ये किचन देख सकते हैं आप कितना अच्छा दिख रहा है। और यहाँ से बाहर का एक्सेस दिया गया है, यहाँ बाहर एक वॉश एरिया भी लगा सकते हैं आप, यहाँ पे जो है वॉक एरिया भी रहेगा, वो उसके हिसाब से आप बना सकते हैं। बट बेसिकली मैं एक आउटलाइन के बारे में आपको बताने जा रहा हूँ। तो इसके बाद गाइस देख सकते हैं ये एक डाइनिंग एरिया है, तो एक अच्छा सा डाइनिंग एरिया है गाइस, ये स्पेशियस डाइनिंग एरिया है, क्योंकि ये duplex है तो फ्लैट के बे, बेसिकली आपको मालूम ही होगा यहाँ से जो है डाइनिंग एरिया रहेगा, फिर ऊपर जाने के बाद भी अगर इनकेस वहाँ भी एक फैमिली रहती है तो वहाँ भी एक डाइनिंग एरिया रहेगा। तो इसका जो डायमेंशन है गाइस वो eleven feets, eleven feets by ten feets का इसका डाइनिंग एरिया का डायमेंशन है। और यहाँ पे जो है बाहर जाने के लिए, बाहर जाने के लिए एक अच्छा सा स्लाइडिंग डोर दिया है। स्लाइडिंग डोर इसलिए क्योंकि यहाँ से जो है उन लोगों को बाहर का वेंटिलेशन मिलेगा और बहुत अच्छा व्यू मिलेगा गाइस, इसलिए बोलकर यहाँ एक प्रोविज़न दिया गया है।
इसके बाद जो है एक छोटा सा बेडरूम इन लोगों ने यहाँ पे प्रोवाइड किया है गाइस। गाइस बट जैसे कि आप देख सकते हैं इसके अंदर बाथरूम का टॉयलेट का प्रोविज़न नहीं है, क्योंकि ये जस्ट जो गेस्ट है उन लोगों के लिए रेस्टिंग एरिया रहेगा। बट अगर इनकेस इन लोगों को वॉशरूम यूज़ करना है तो वो ऊपर ही जाकर यूज़ करना पड़ेगा इन लोगों को। और या तो जो है जैसे जैसे कि मैंने बताया गया वो जो बाहर जो एक रूम है उसको जो है ये लोग एज ए बेडरूम भी यूज़ कर सकते हैं, तो उसमें भी आप जो है एक टॉयलेट का प्रोविज़न दिया गया है तो उसको भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसका जो Bedroom का जो डायमेंशंस है वो मैं आपको बता देता हूँ। बेडरूम का जो डायमेंशन है गाइस वो है eleven feets पर टेन फीट्स का जो है इसका बेडरूम का डायमेंशन है, मतलब इलेवन फीट्स लेंथ में और टेन फीट जो है इसका विड्थ में रहेगा। तो यहाँ आने के बाद आपको एक अच्छा सा किंग साइज़ बेड मिल जाएगा, उसके साथ साथ एक वार्डरोब भी रखने का प्रोविज़न मिल जाएगा। तो ये वार्डरोब जो है ऑप्शनल है, ये आपकी मर्ज़ी से आप रख सकते हैं, बट डिज़ाइन में तो ऐसे ही दिया गया है। तो देखिए गाइस, तो इसका जो है, और बेसिकली गाइस अगर आपको ये floor plan चाहिए, अगर इसका 3D floor plan भी चाहिए या floor plan भी चाहिए तो आप मुझे मेरे Instagram आईडी पे कांटेक्ट कर सकते हैं, वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में मैं प्रोवाइड कर दूंगा। तो अगर इनकेस आपको चाहिए तो Instagram पे डायरेक्ट मैसेज कीजिए और मैं आपको जल्द से जल्द इसका जो है floor plan आपको मैं मेल या व्हाट्सअप कर दूंगा। और बेसिकली आप वहाँ आकर एक हाई मैसेज कर देंगे और उसके ऊपर जो है आपका व्हाट्सअप नंबर भी प्रोवाइड कर देंगे, तो मैं आपको डायरेक्टली जो है उसके ऊपर ये floor plan आपको भेज दूंगा, PDF वगैरह floor plan भेज दूंगा।